भारतीय खाद्य निगम एफसीआई के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक अशोक कुमार मीना ने उम्मीद जताई है कि इस साल गेहूं की खेती का कुल क्षेत्रफल बढ़ेगा और अगर जलवायु ठीक रही तो उत्पादन 114 मिलियन टन होगा। उन्होंने कहा कि कृषि मंत्रालय ने हमें यही संकेत दिया है। उन्होंने कहा कि खाद्य मंत्रालय अपने आधिकारिक भंडार को फिर से भरने के लिए कृषि मंत्रालय की प्रतिक्रिया पर भरोसा कर रहा है, जो इस वर्ष रिकॉर्ड गेहूं उत्पादन के प्रति आशावादी है। बफर स्टॉक के रूप में जाना जाने वाला आधिकारिक भंडार संभवत पिछले 16 वर्षों में सबसे कम होगा, हालांकि एक अप्रैल तक अनिवार्य बफर मानदंड के आसपास होगा। हालांकि उत्पादन को लेकर सरकारी और निजी क्षेत्र के आंकड़ों में भिन्नता साफ दिखाई देती है। मंत्रालय ने फसल वर्ष 2022 से 23 में 110.55 मिलियन टन और साल 2021 से 22 में 107.74 मिलियन टन की बम्पर पैदावार का अनुमान लगाया था। हालांकि निजी क्षेत्र ने उत्पादन का अलग आंकड़ा दिया था। निजी व्यापारियों और उद्योग जगत ने दोनों वर्षों में सरकारी अनुमान की तुलना में बहुत कम गेहूं उत्पादन का अनुमान लगाया था। ऐसा लगता है कि इस बार भी कुछ ऐसे ही आंकड़े आएंगे। सरकार और निजी क्षेत्र के उत्पादन के आंकड़ों में अंतर दिखेगा। पिछले दो साल से सरकार बफर स्टॉक के लिए पर्याप्त गेहूं की खरीद नहीं कर पा रही है, क्योंकि बाजार में दाम MSP से ज्यादा होने की वजह से किसान सरकार की बजाय निजी क्षेत्र को गेहूं बेचना पसंद कर रहे हैं। एफसीआई 2022 से 23 में 44 मिलियन टन के लक्ष्य के विपरीत सिर्फ 26.2 मिलियन टन ही सरकारी खरीद कर सका था। साल 2021 से 22 में तो सिर्फ 18.79 मिलियन टन गेहूं की ही सरकारी खरीद हो सकी थी। सरकार को अपना खरीद लक्ष्य बदलना पड़ा था। एफसीआई के अधिकारियों के अनुसार 1 अप्रैल को गेहूं का बफर मानदंड 7.46 मिलियन टन होता है, जबकि 2008 में एफसीआई के पास स्टॉक 5.8 मिलियन टन था। उसके बाद यह बफर मानक से थोड़ा अधिक था। 2017 में 8.06 मिलियन टन और 2023 में 8.35 मिलियन टन रहा। उधर सभी योजनाओं यानी खुले बाजार बिक्री योजना को छोड़कर गेहूं की वार्षिक आवश्यकता लगभग 18.4 19 मिलियन टन है। डॉट सरकार अब तक ओपन मार्केट सेल स्कीम के तहत लगभग 60 लाख टन गेहूं खुले बाजार और सहकारी समितियों को बेच चुकी है। मीना ने कहा कि सरकार को बाजार के आधार पर 2024 से 25 में अच्छी मात्रा में गेहूं खरीदने की उम्मीद है। हालांकि कुछ राज्यों में गेहूं के रकबे में कमी है, लेकिन कृषि मंत्रालय के इनपुट के अनुसार इसे अगले कुछ दिनों में पूरा कर लिया जाएगा। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार पिछले सप्ताह तक गेहूं की बुआई 320.54 लाख हेक्टेयर की गई थी, जो एक साल पहले के 324.58 लाख हेक्टेयर से थोड़ी कम है।
एफसीआई के सीएमडी ने कहा कि हम अपनी आवश्यकता से अधिक और अगले साल के लिए open market sale scheme OMSS के लिए आवश्यक अतिरिक्त स्टॉक खरीदने में सक्षम होंगे। सरकार गेहूं किसानों को न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP प्रदान करने की पूरी कोशिश करेगी। इस साल गेहूं की MSP में सात फीसदी की बढ़ोतरी की गई है, इसलिए हमें उम्मीद है कि बहुत से किसान अपनी उपज एफसीआई को बेचने के इच्छुक होंगे। गेहूं की MSP 2024 से 25 के लिए दो हज़ार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति क्विंटल तय की गई है। Bureau report, Market Times TV.